हेलो फ्रेंड्स मैं आज आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि आप लोग म्यूजिक के साथ साथ अपनी वॉइस को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं टिक टॉक की अप्लिकेशन में मतलब ये के आप लोगों का background music भी चलेगा और उसके इलावा आप लोग अपनी voice को भी record कर सकेंगे अपनी टिक टॉक की application में और ये बहुत ही असान काम है मैं आप लोगों को बताऊंगा थोड़ा सा इसमें मसला है आप लोगों को गोर से ये वीडियो देखनी पड़ेगी वीडियो पसंद आए तो like जरूर कीचे का मैं हूँ शाहिद आप देख रहे हैं tech stories तो guys जो सबसे पहले आप लोगों ने काम करना है वो तो ये करना है कि आप लोगोंने जाना है और जाके अपनी वीडियो बनानी है मतलब यहां से आप लोगों की वीडियो बनेगी तो यहां से आप लोगोंने वीडियो पे क्लिक करके रखना है या फिर जो भी करना है मतलब यहां से टाइमर लगा लें आप अगर नेमर लगाना चाहते है तो start countdown इस तरह से हो जाएगा तो आप लोग वीडियो भी बना सकते हैं तो यहां से आप लोगों ने वीडियो वाले बटन पर एक क्लिक कर देना है ताकर वीडियो बनने लग जाए इस तरह से आप लोगों की जब वीडियो बनने लग जाए तो आप वो चीजें बोलनी है जो जो भी आप उस वीडियो में बोलना चाहते हैं तो इस तरह से जब आप लोगों की वीडियो बन चुकी है तो आप लोगों ने ये करना है कि मतलब ओरीजिनल साउंड के साथ ही आप लोगों की वीडियो बन चुकी है यह आप लोगों ने याद रख तो आप लोगों ने अब ये करना है कि यहां पर sound वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों ने यहां से जाके अपना sound सिलेक्ट करना है कि आप लोग कौन सा sound जो है वो चाहते हैं इसमें लगाना मतलब background में लगाना चाहते हैं या वैसे लगाना चाहते हैं जिस तरह स पून से आप लोग निकाल सकते हैं कोई भी sound जो कि आप लोगों ने download किया होगा अगर आप लोग वीडियो में अपना sound ला चुके हैं मैंने एक sound select कर लिया है यहां से आप लोग देख सकते हैं कि मैं एक sound select करके ले आया हूँ तो उसके बाद सबसे पहला काम आप लोगों ने यह करना है कि यहां पे trim वाले बटन पे क्लिक कर लेना है यहां से आप लोगों ने इसको drag करके देख लेना है कि आप लोग उस sound को किस जगा से start करना चाहते हैं कि आप लोगों की वीडियो पे जो background music है या फिर वैसे जो music है वो यहां से start हो तो यहां से आप लोग ड्रैक करके इसको start में click कर सकते हैं कि यहां पे start हो जाए और उसके बाद जो सबसे जरूरी काम है वो आप लोगों ने यह करना है कि यहां पे mixer वाले बटन पे जाना है और इसको जाके आप लोगों ने यह उपर जो है original sound आ रही है जो आप लोगों ने अपनी अवाल डिकॉर्ड की है वो यह वाली sound है तो इसका आपने volume देखना है ज्यादा कर लेना है और साउंट रेक का आप लोगों ने वालियम देखके कम ज़्यदा करके इसको देखना है कि कहां पे जो है ये मेरा जो साउंट रेक है मतलब जो म्यूजिक मैंने लगाया है वो कहां पे सेट बैठ रहा है मतलब ये किस जगा पे जाके मेरी आवाज भी आ रही है और साथ अपनी वीडियो को पोस्ट भी कर सकते हैं और यहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं उमीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी इसी तरह की और वीडियो और नए ने टिप्स और ट्रिक्स और टिक टॉक की डिफेक्स के टुटोरियल बगरा सारी चीजें आप झाल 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 sitten हम झाल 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 झालorkकर सकते हैं आप।